Dear student welcome to the Universal. आज मैं exercise 3.1 का लास्ट क्वेश्चन लेके आया हूँ। इससे पहले मैंने सारे टॉपिक्स को बता दिए हैं, अगर आप नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। और अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर ले और शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर ले चैनल को, ठीक है। मैं सारे बिहार बोर्ड के स्टूडेंट के लिए लेके आया हूँ खास करके, क्योंकि वो हिंदी मीडियम को ज़्यादा प्रेफर करते हैं, तो इसलिए मैंने हिंदी में ये सारे वीडियो बनाए हैं, ठीक। तो देखते हैं तीसरा नंबर क्वेश्चन। दो के जी सेब और एक के जी अंगूर का मूल्य किसी दिन एक सौ साठ रुपये था, ठीक है। एक सेंटेंस ये हो गया। दूसरा है, एक महीने बाद चार के जी सेब और दो के जी अंगूर का मूल्य तीन सौ रुपये हो जाता है। तो इस स्थिति को बीजगणितीय तथा ज्यामितीय रूपों में व्यक्त कीजिए। तो सिंपल है, पहले माना एक एक लिख लेंगे। माना एक के जी सेब का सेब का मूल्य इक्वल टू एक्स और एक के जी अंगूर का मूल्य इज इक्वल टू वाई। प्रश्नानुसार क्या बोलता है, दो के जी सेब, दो के जी सेब बोले तो टू इंटू एक्स, एक के जी का एक्स है तो दो के जी का two x plus one K G अंगूर का दाम वाई रुपये, ये रुपये में है, ठीक है, आपको कंफ्यूजन नहीं है। कितना रुपया था, एक सौ साठ रुपया। ये आपका पहला इक्वेशन हो गया। एवं एक महीने बाद क्या, चार के जी सेब फोर इंटू एक्स प्लस दो के जी अंगूर two into y is equal to कितना हो जाता, तीन सौ रुपया। इसको यहाँ से कैंसिल आउट कर सकते हैं, कॉमन हो जाएगा टू एक्स, दो कॉमन हो जाएगा वाई प्लस वन फिफ्टी। तो ये दूसरा क्वेश्चन हो गया, दूसरा इक्वेशन हो गया। तो ये हमारा बीजगणितीय रूप में रिप्रेजेंट हो गया। अब जो ग्राफिकल के लिए करेंगे तो समीकरण वन के वन के लिए सारणी वन, तो समीकरण वन पहले लिख लेंगे, कितना है, two x plus y is equal to one sixty. यहाँ से अगर y को इधर रखते हैं तो one sixty minus two y. अब यहाँ से हम लोग ये कर लेंगे, सारणी बना लेंगे।
सारणी अपने हिसाब से है कि आप कितना वैल्यू रखना चाहते हैं, कितना वैल्यू रखेंगे कि सिंपलेस्ट फॉर्म में आए। 160 है, अगर आप यहाँ पे 40 रखते हैं तो ये कितना हो जाएगा, 40 दूना अस्सी, अस्सी बच जाएगा। तो y is equal to चालीस रख लीजिए एक बार, ये कितना हो गया, 80 हो गया। और एक बार y is equal to पचास रख लीजिए, पचास दूना एक सौ, बच जाएगा कितना, साठ बच जाएगा, ठीक है। अब दूसरा के लिए समीकरण दो के लिए सारणी दो, ठीक है। क्या है दूसरा equation, two x plus y is equal to one fifty, तो यहाँ से y is equal to one fifty minus two x, यहाँ सारणी बनाएंगे। फिर से यहाँ पे जो आपको कन्वीनियंट लगे, जो आपको आसान लगे वो वैल्यू लेना है। यहाँ ऊपर में x, नीचे में y। अगर y का वैल्यू पचास लेते हैं, पचास दूना एक सौ, बच जाएगा कितना, पचास बच जाएगा आपका। समझ में आ रहा है बात। अब इसमें पचास रखिए x का वैल्यू, तो पचास दूना एक सौ, एक सौ पचास माइनस एक सौ पचास हो गया। और यहाँ पे आप एक बार साठ रख लीजिए, साठ दूना एक सौ बीस, एक सौ बीस, एक सौ पचास में से एक सौ बीस गया तीस, ठीक है। अब इसको रिप्रेजेंट कैसे करना है ग्राफ में, आपका ये ऐसे ग्राफ बना होगा ग्राफ पेपर में। यहाँ पे आपको एक दो तीन नहीं करना है, क्योंकि अगर एक दो तीन करेंगे तो पचास, एक दो तीन चार पचास स्क्वायर जाना पड़ेगा। एक स्क्वायर में दस मान लेते हैं, दूसरा में बीस, तीसरा में तीस, चौथा में चालीस, पचास, साठ, सत्तर, इस तरह से कर सकते हैं। ये एक्स है कोऑर्डिनेट, ये वाई कोऑर्डिनेट है। यहाँ पे दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, सॉरी साठ तक लेना पड़ेगा ना, क्योंकि साठ मैक्सिमम साठ है, तो साठ, ठीक। दस माइनस दस माइनस बीस माइनस तीस, माइनस का कोई टर्म नहीं है इसलिए माइनस का ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। माइनस दस माइनस बीस माइनस तीस माइनस चालीस। यहाँ पे one unit is equal to लिखेंगे दस। तो पहला इक्वेशन के लिए देखते हैं, x इक्वल टू अस्सी, अच्छा अस्सी भी है ना, x is equal to अस्सी पे y is equal to forty, तो ये वाली लाइन आ जाएगा आपका यहाँ पे, तो अस्सी चालीस, ये एक पॉइंट हो गया। दूसरा x इक्वल टू सिक्सटी पे y is equal to fifty, तो ये आपका यहाँ आ जाएगा इसके सामने में। सीधा सीधा लाइन को देखना हो आपको ग्राफ में अच्छे से दिख जाएगा, ठीक है। ये तो मैं आपको इस पेपर में बना रहा हूँ, इस कारण से आपको ज़्यादा ये होता होगा। अब इसको स्केल से मिला दीजिएगा, ठीक। ये आपका जो ग्राफ हुआ वो किसके लिए हुआ, two x plus y is equal to one sixty का ग्राफ हुआ। अब दूसरा देखते हैं सारणी में, एक्स फिफ्टी है, वाई भी फिफ्टी है, तो ये यहाँ आ जाएगा एक्स फिफ्टी वाई फिफ्टी, ये यहाँ आ गया फिफ्टी फिफ्टी। पॉइंट के ऊपर में आपको कोस्ट में लिख देना। पहला जो होगा वो हमेशा एक्स को रिप्रेजेंट करेगा और x thirty, x thirty Y sixty, ये इसके सीधा सीधा आएगा और यहाँ आएगा, ठीक है। तो ये आपका ग्राफ ऐसे आ जाएगा, एक्स थर्टी और ये सिक्सटी, वाई सिक्सटी। तो ये किसका है, two x plus y is equal to one fifty. तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, आप सबों को कैसा लगा ये वीडियो, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख लें। अगर आपको कोई भी डाउट है वो भी आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, मैं उसका आंसर दूंगा। और आप मेरे चैनल को ऐसे सपोर्ट करते रहें, ऐसे प्यार देते रहें। Thank you very much.